हलो असलाम अलेकूम जनाब यह देखें यह एक अमेरिका का इदारा है जहां पे लोग अपनी चीज़े डुनेट करते हैं आके और मैं भी यहां थोड़ी बहुत चीज़े कुछ घर की डुनेट करने आया हूं तो मैं अभी आपको समझाता हूं मैं जरा पहले इनको सामान दे मैंने भी इन्हें कुछ कपड़े और शूज वगरा दिया है तो हम यहां से मूव करते हैं यह देखें आपको थोड़ा सा कैमरा घुमा कि अगर दिखा सकें यह देखें यहां यह सब सामान इनका अंदर जाता है और यहां पर यह सब इनके बड़े-बड़े वेयर हाउसे बने वेयर जहां पर सब डुनेशन का सामान आता है उसके बाद यह करते हैं कि अच्छा तमाम लोग इन इदारों को आके डुनेट करते हैं चीज़े न अपने घर की चीज़ें यहां फेकी नहीं जाती है इस तरह से डुनेट कर दी जाती है तो यह तो बेज देते हैं बए सब चीजा करके और यह तमाम चीज़े के लिए आ जाती ही इंटेहाई कम कीमत में लो क्रगों को सफेद पोशे लोग होते हैं जो वो चीजा खरीदने ही पाथे उत्पाइबंें वह यहां से इंटेहाई कम कीमत में लेकर यूज कर सकते हैं इंतहाई कम कीमत में ले लेता है और कुछ सफेद पोश्च लोग ऐसे होते हैं जो किसी से डुनेशन लेना पसंद नहीं करते हैं ऐसा हमारे कंट्रीस में भी होता है तो जो लेना पसंद नहीं करते हैं जिनकी इगो हर्ट होती है या उनकी इज़त नफस पे बात आती है या हमने कोई चीज़ पर्चेस की है और वो चीज़े इतनी बुरी नहीं होती है चीज़े अच्छी इस्तमाल की चीज़े होती है और खराब नहीं होती है अंतहरी कम कीमत में मिलती है देखें सामने ये गुडविल के नाम से इदारा है और ऐसे और भी दूसरे अधारे मौजूद हैं और ये डुनेशन का है जो लोग नए नए इस कंट्रीस में आते हैं तो वो बेसिकली उनके लिए जादा फायदेमन चीज होती है कि वो यहां से अपनी चीज़े लेके और अपनी जिन्दगी की शुरुआत करते हैं और ऐसा ही तरीके कार होता है हम चाहें तो इस तरह का कुछ हम अपने कंट्रीस में भी कर सकते हैं बिल्कुल करना भी चाहिए कि हमारे अपने कंट्री में भी कुछ इस तरह की चीज जो है वो शुरू हो कि लोगों की सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट ना हो लोगों की इगो हर्ट ना हो ल तो इन्शाला ताला फिर मिलते हैं पीस लव अल्ला हाफिस